हलो बच्चों इस वीडियो में अपन दो स्वेयर्स के बीच में कंड़क्टिंग स्वेयर्स के बीच में चार्ज के री डिस्टिबिशन को स्टडी करेंगे बिटा सबसे पहले यहां पे हमको देखना पड़ेगा कि चार्ज फ्लो कहां से कहां होगा और सबसे पहले इसमें दिया गए कि दोनो स्वेयर्स के बीच का जो डिस्टिंस है वो इंफिनिटी है यानि दीज टू स्वेयर्स आर नोट इंफ्लूएंसिंग इच अधर मतलब यह दोनों स्वेयर्स एक दूसरे पे पोटेंशिल नहीं बना रहे सही है तो अभी क्या है अभी आप सबसे पहले देखो कि फॉर्स्ट वाले का पोटेंशिल क्या होगा वीवन जो वीवन होगा पोटेंशिल अफ फॉर्स्ट स्वेयर्स वो सिर्फ खुद की वज़े से होगा और खुद की वज़े से के इंटू टू क्यू बाई आर यह होगा पहले स्वेयर का पोटेंशिल के क्यू बाई आर और जो दूसरे स्वेयर का potential होगा वो होगा K into 2Q by 2R है ना तो आपको देख रहा है कि V1 is greater than V2 therefore charge will flow from 1 to 2 charge 1 से 2 जाएगा क्योंकि charge positive है और positive charge flow होता है from higher potential to lower potential अब यह अगर पूरे एक system मानना इसको तो इस system का charge किता है total 4Q तो जो भी charge का landen होगा distribution होगा वो इनके बीच में होगा आपस में है ना तो system का total charge will remain constant 4Q ठीक है तो अब जो है अगर हम देखें कि charge इसमे redistribute हुआ और कब तक होगा जब तक होगा जब तक दोनों का potential equal न हो जाए है ना जब तक दोनों का potential equal न हो जाए तो let new charge new charges are Q1 and Q2 respectively दोनों पर नए charges किते हैं Q1 प्लस Q2 तो एक बात तो यह है कि Q1 प्लस Q2 जो होगा वो 4Q ही होगा क्योंकि system का total charge same रहेगा और दूसरी बात यह है कि potential equal होंगे तो potential के Q1 by R will be equal to के Q2 by 2R तो यह के से के cancel तो Q1 upon Q2 is equal to 1 by 2 and hence अगर अपने यह वैलियू यहां रख देंगे first equation में ठीक है तो first equation में वैलियू रखने पर आजाएगा कि Q1 will be equal to 4 Q by 3 और Q2 will be equal to 8 Q by 3 है ना तो बेटा trick क्या है trick यह है यहां पर कि directly करना हो कि आप क्या करो कि आप system के total charge को sphere के radius के ratio में divide कर दो मतलब अगर हम direct करते हैं तो कैसे करते हैं कि हम देखते system का total charge कितना है 4 Q ठीक है ठीक है अब जो ratio में जितना है ना उसको उस हिसाब से उतने parts दे दो अब जो first वाले sphere है उसका ratio में part 1 है और second वाले का part 2 है दो parts है तो पहले वाले को एक part दे दो यानि 4 Q by 3 और दूसरे वाले को दो पार दे दो यानि 8 Q by 3 ठीक है वाच्छो ये इसकी trip थी मिलते हैं पन अगले वीडियो में थेंक यू